Hello everyone, welcome to my channel Literature Square. दोस्तों, आज के इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वो आप आज ध्यान से समझिएगा। और वो वीडियो का टॉपिक है आज का हमारा HindSwaraj. तो हम आज पढ़ेंगे HindSwaraj के बारे में। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले I would like to request कि अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं या आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें जो आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। HindSwaraj के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। जो HindSwaraj है ये एक बुक है और ये लिखी थी MahatmaGandhi जी ने। तो MahatmaGandhi जी के बारे में तो सभी लोग जानते हैं, फादर ऑफ द नेशन है, तो ये बुक उनके द्वारा लिखी गई थी। तो चलिए अब मैं आपको HindSwaraj के बारे में बताती हूँ। Hind Swaraj is a book written by Mahatma Gandhi 1909. It is one of the most important books that Gandhi wrote. दोस्तों, HindSwaraj जो है एक किताब है जो 1909 में Gandhi जी ने लिखी थी और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही फेमस किताब है जो Gandhi जी के द्वारा लिखी गई थी। इसे IndianHomeRule के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, सबसे पहले ये किताब साउथ अफ्रीका में एक इंडियन ओपिनियन नाम का एक जर्नल आता था, उसमें पब्लिश हुई थी। ये बुक जो थी ये ओरिजिनली जो लिखी गई थी ये Gandhi जी की नेटिव लैंग्वेज गुजराती में लिखी थी उन्होंने, जब वो लंदन से साउथ अफ्रीका जा रहे थे शिप पे, तो तब उन्होंने ये बुक लिखी थी अपनी नेटिव लैंग्वेज गुजराती में। लेकिन कुछ टाइम बाद क्या हुआ, गवर्नमेंट ऑफ बॉम्बे प्रेसिडेंसी ने ये बुक को बैन कर दिया। उन्होंने ये बुक को बैन क्यों किया? क्योंकि उन्होंने ये कहा कि इस बुक के अंदर जी बातें ऐसी लिखी हुई है जिससे कि दंगे फसाद फैलेंगे। तो उन्होंने ये कहकर इस बुक को बैन कर दिया कि because it contain matter declare to be seditious. दोस्तों, इस बुक की एक बहुत ख़ास बात है कि ये पूरी की पूरी बुक manuscript है, यानी एक हैंड रिटन बुक है। पूरी किताब Gandhi जी ने अपने हाथ से लिखी थी। It is a book that inspired people in India to work for independence from British colonial control. अब आप जानते हैं कि उस टाइम पे ब्रिटिशर्स का राज था इंडिया पे, तो ये एक किताब है जो इंडियंस को इंस्पायर करती है इसलिए कि तुम अपनी इंडिपेंडेंस की तरफ काम करो, अपने देश को आज़ाद करने की तरफ काम करो। Later the book was translated into English for the benefit of Gandhi's English friend. अब गुजराती में तो क्या है, गवर्नमेंट ने ये बुक बैन कर दी थी। कुछ टाइम बाद इस बुक को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया, फिर ये इंग्लिश में पब्लिश हुई क्योंकि Gandhi जी के कुछ इंग्लिश फ्रेंड्स भी थे, क्योंकि Gandhi जी लंदन पढ़ के आए थे, तो इसलिए इस बुक को इंग्लिश में भी ट्रांसलेट किया गया ताकि वो लोग भी इसको पढ़ पाएँ। दोस्तों, ये जो बुक है ये हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाती हैं। उनमें से कुछ जो तीन चीज़ें हैं वो ये हैं। The book teaches the gospel of love in place of that of hate. ये किताब सिखाती है कि नफ़रत की बजाय प्यार फैलाओ। It replaces violence with self sacrifice. ये कहती है कि वॉयलेंस मत करो, अहिंसा की तरफ बढ़ो, हिंसा मत करो। It pits soul force against brute force. ये कहती है पशु बल से ज़्यादा आत्मबल पे ध्यान दो।
दोस्तों, ये जो किताब है, अब आप ये सोचिए Gandhi जी ने ये किताब लिखी क्यों थी, इस किताब को लिखने के पीछे उनका रीज़न क्या था? तो उसके पीछे भी एक कारण था। While in London, Gandhi met Vinayak Damodar Savarkar. He was the leading ideologue of the extremist group and later of the Hindu Mahasabha. जब Gandhi जी लंदन में थे तब उनकी मुलाकात विनायक दामोदर सावरकर नाम के एक आदमी से हुई। ये सावरकर जो थे ये एक एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप के लीडर थे और बाद में हिंदू महासभा करके एक संघ बना, उसके भी लीडर बने ये। सावरकर भी बहुत ही ब्रेव और पैट्रियाटिक यानी देशभक्त आदमी थे, जो चाहते थे कि ब्रिटिशर्स का राज इंडिया से ख़त्म हो जाए। लेकिन वो ऐसा करना कैसे चाहते थे? वायलेंट रेवोल्यूशन के थ्रू, यानी कि हिंसा करके। Savarkar was convinced that no country had won its freedom without an armed insurrection. Savarkar जो थे वो बहुत कन्विंस थे इस चीज़ से कि किसी भी देश ने कभी भी आज़ादी जो है बिना विद्रोह के नहीं पाई, यानी उन लोगों ने बहुत लड़ाई झगड़े करे हैं, बहुत दंगे हुए हैं, तभी उस देश को आज़ादी मिली है। तो ऐसी ही एक मीटिंग में लंदन में Gandhi जी सावरकर से मिले, जहाँ पे इन दोनों ने कॉमन प्लेटफॉर्म शेयर किया, यानी इन दोनों की थॉट्स क्योंकि सेम थी, thought same in the sense किस चीज़ में सेम थी, दोनों ही चाहते थे कि ब्रिटिशर्स का राज इंडिया से ख़त्म हो जाए। लेकिन दोस्तों इतनी सारी बातचीत के बाद भी इन दोनों ने बहुत बातें करी, बहुत डिटेल्ड डिस्कशन करी इंडिया की फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में, लेकिन तब भी कोई एक नतीजे पे ये दोनों नहीं पहुँचे। ऐसा क्यों था कि ये दोनों किसी भी नतीजे पे नहीं पहुँचे जबकि इन दो-, ये दोनों काम एक ही करना चाहते थे? ऐसा इसलिए था क्योंकि सावरकर की तरह Gandhi जी वॉयलेंस में विश्वास नहीं रखते थे। Gandhi जी ये कहते थे कि ये तो इंडिया की यूनिकनेस है, उसकी किस्मत है कि वो कभी भी दूसरे नेशंस को फॉलो नहीं करता, यानी दूसरे नेशंस की नकल नहीं करता। और उनको ये बहुत ज़्यादा फीलिंग थी कि इंडिया जो है अपने मॉरल और स्पिरिचुअल फोर्स से ही आज़ादी पाएगा, क्योंकि मॉरल और स्पिरिचुअल फोर्स जो है वो मटेरियल फोर्स से कई गुना सुपीरियर है, कई गुना ज़्यादा है। यानी कि विद्रोह करने से कुछ नहीं होगा, हम अपनी मोरालिटी से और स्पिरिचुअलिटी से जब लड़ेंगे तभी हमें आज़ादी मिलेगी। तो दोस्तों ये जो किताब है HindSwaraj, Gandhi जी ने लिखी थी अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्लेन करने के लिए कि वो कैसे चाहते हैं कि देश आज़ाद हो। HindSwaraj जो है दोस्तों ये एक बुक है जो डायलॉग की तरह लिखी गई है, एक एडिटर और रीडर के बीच में, यानी क्वेश्चन आंसर की तरह लिखी गई है। अब इस बुक में जो है एडिटर और कोई नहीं, Gandhi जी खुद हैं, और जो रीडर है वो एक किस्म का एंग्री यंग मैन है जिससे Gandhi जी लंदन में मिले थे, यानी कि सावरकर जी के, अ, प्रोटोटाइप हैं ये जो इसके अंदर रीडर हैं, जिसको क्योंकि Gandhi जी चाहते थे कि सावरकर जी जो है उनका mind of, uh, sorry mindset change हो वॉयलेंस को लेकर, वो भी अहिंसा की तरफ बढ़े।
The book is written in a very simplicist way. दोस्तों ये जो किताब है बहुत ही सिंपल तरीके से लिखी गई है। ये किताब इतने सिंप्लिसिटी से लिखी गई है कि एक बच्चा भी अगर चाहे तो इसको समझ सकता है। तो Gandhi जी यही चाहते थे कि अगर ये किताब किसी बच्चे के हाथ में भी आए तो वो भी इसको आराम से समझ पाए, ताकि वो भी स्वराज का मतलब जाने, वो भी जाने कि उसे इंडिया को आज़ादी दिलवानी है। तो Gandhi जी के अकॉर्डिंग दोस्तों स्वराज क्या था? स्वराज था सेल्फ रूल, यानी जब तक हम अपना माइंड, हम अपनी सेंसेस, अपनी इंद्रियों को नहीं कंट्रोल करेंगे तब तक हम कुछ भी हासिल नहीं कर पाएंगे। तो ये जो है ये थी HindSwaraj की बुक की समरी। सो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। इन केस आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप उसको कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे अगर कोई वीडियो आपको चाहिए तो वो भी आप कमेंट में मेंशन करके बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.